तो hello guys, welcome back to our channel. आज हम बात करने वाले हैं चैप्टर नंबर फोर, जिसको हम क्या बोलते हैं, भारत में राष्ट्रवाद, ठीक है। उसके बाद टॉपिक शुरू करने जा रहे हैं, क्या है, खिलाफत आंदोलन। तो हम पिछले लेक्चर में बात किए थे जलियांवाला बाग हत्याकांड के बारे में और विभिन्न प्रकार के पॉइंट्स के बारे में बात की थी, ठीक है, जो हमारे कक्षा के लिए इंपॉर्टेंट है। तो अब बात करते हैं खिलाफत आंदोलन क्या है। खिलाफत आंदोलन किसको बोलते हैं, क्या है। ये घटना घटी थी 1920 में, इसमें हुआ क्या था, चलो बात करते हैं। प्रथम विश्व युद्ध में ब्रिटेन के खिलाफ तुर्की की पराजय पर यह आंदोलन हुआ। मतलब ब्रिटेन ने तुर्की को पराजय कर दिया प्रथम विश्व युद्ध में, तो इसके कारण ये युद्ध हुआ था। तब भारत से क्या इसका क्या लेना देना है, तो क्या लेना देना है, चलो बात करते हैं, ठीक है। तो तुर्की तो हार गया था, ओके। तो तुर्की के सुल्तान को बंदी बना लिया गया, ओके। तो चूंकि तुर्की का सुल्तान जो था इस्लामिक संसार का खलीफा हुआ करता था। ये खलीफा शब्द मतलब पता चल रहा है, खलीफा मतलब भगवान की तरह मानते थे। जो तुर्की का सुल्तान था वो खलीफा हुआ करता था मुसलमानों का या इस्लाम धर्म का, ठीक है, उस समय का बात है। तो, तो अतः भारत के को यह जाने वाला दुर्व्यवहार पसंद नहीं आया, तो भारत का जो मुसलमान थे उसको ये दुर्व्यवहार किया जाने वाला पसंद नहीं आया, तो इसीलिए जो हमारे भारत के मुसलमानों थे वो इस आंदोलन किए, ठीक है। क्या आंदोलन किए? तत्पश्चात 1920 को भारत के मुसलमानों ने विद्रोह किया, इसका विद्रोह किया कि राजा को छोड़ दिया जाए हमारी खलीफा को, जिसे खिलाफत आंदोलन के कहा गया, ठीक है। इस आंदोलन को हम खिलाफत आंदोलन कहते हैं। 1920 में हुआ था, याद रखना। तो 17 अक्टूबर 1919 को हम खिलाफत दिवस के रूप में मनाते हैं। कब मनाते हैं? 17 अक्टूबर 1919, इंपॉर्टेंट डेट है। दिसंबर 1920 को नागपुर अधिवेशन हुआ था, ठीक है, याद रखना। अब बात करते हैं, ये तो हमारा खल, ये खिलाफत आंदोलन के बारे में बात हुई, तो इतना ही आपको एग्जाम में लिखना है, अगर आए तो इतना ही लिखना, आपका एक या आधा पेज तो भर ही जाएगा, उससे ज़्यादा ही भर जाएगा, ठीक है, और अपने मन से लिख देना, ठीक है। अब बात करते हैं असहयोग आंदोलन क्या होता है। असहयोग आंदोलन घटना घटी थी उन्नीस सौ बीस बाईस में। यह आंदोलन हमारे करवाए थे गांधी जी के नेतृत्व में हुई थी। गांधी जी एक महान व्यक्ति, आप जानते ही हो, ठीक है, इनके नोट में छपा रहता है फोटो, उनको पहचानते ही होंगे, किसी आप चिंता को पहचानते नहीं होंगे, फ्रीडम फाइटर किसी को आप नहीं पहचानते हैं, ना चेहरा जानते हो, लेकिन गांधी जी को सबको ही जानता है क्योंकि नोट पे ही होते हैं, ठीक है। तो असहयोग आंदोलन के तीन कारण थे, कौन कौन से? खिलाफत का मुद्दा पहला, खिलाफत का मुद्दा, इस खिलाफत आंदोलन का मुद्दा। दूसरा था बर्बर कार्रवाइयों के विरुद्ध न्याय, पंजाब में हुआ था बर्बर कार्रवाई, उसके विरुद्ध न्याय चाहिए था। और तीसरा था स्वतंत्रता की मांग, स्वतंत्रता की मांग थी, ठीक है। तो तीन कारण के कारण, तो तीन कारण के लिए असहयोग आंदोलन हुआ था। तो असहयोग आंदोलन असल में हुआ क्या था? असल असहयोग आंदोलन हुआ था कि जितने विदेशी का मतलब ब्रिटेन के द्वारा दिए जा रहे थे, कपड़े दिए जा रहे थे, दिए तो जा रहे थे, मतलब विदेशी जितना भी सामान था उसको मतलब इनकार कर दिया यूज करने के लिए, हम ये इस सामान को यूज़ ही नहीं करेंगे, ठीक है, मतलब इसको इस्तेमाल ही नहीं करेंगे, ओके। नमक अपने ही घर में बनाना शुरू कर दिए, मतलब नमक बनाना शुरू कर दिए खुद से, चरखा से अपना कपड़ा बनाने लगे, ठीक है, मतलब बहुत सारी हुई ये बात, ठीक है। मतलब स्कूल जाना छोड़ दिए गवर्नमेंट स्कूल, ठीक है, सरकारी स्कूल जाना छोड़ दिए, घरों में पढ़ाई करने लगे, या ब्रिटेन के जो स्कूल थे वहाँ जाना छोड़ दिए, ठीक है, इंग्लिश पढ़ना बंद कर दिए, मतलब बहुत सारी मतलब ये हुई थी, ठीक है। और सबको मतलब ओनली मतलब एक ही चीज़ बात थी कि असहयोग आंदोलन में था क्या, सबसे ज़्यादा जोर पकड़ा स्वतंत्रता की मांग। सबसे ज़्यादा लोग वो बोल रहे थे कि मुझे स्वतंत्रता चाहिए, आई लव फ्रीडम, ठीक है, वो सबको स्वतंत्रता चाहिए था, इसीलिए सब ये कर रहे थे। मतलब असहयोग आंदोलन में और क्या क्या घटी घटना घटी थी इसके बारे में बात करते हैं। चलो तो पहले इसको कॉपी करो फिर हम बात करते हैं। चलो तो चलो फ्रेंड्स अब बात करते हैं और कुछ घटना के बारे में, ठीक है, जो हुआ था हमारा ये पूर्ण ये पूर्ण स्वराज में, ठीक है। तो जो हमारा हुआ था असहयोग आंदोलन, उसमें एक और घटना घटी थी, क्या थी, उत्तर प्रदेश के गोरखपुर जिले में चौरी चौरा एक स्थान था, ठीक है। चौरी चौरा पर पुलिस द्वारा राजनीतिक जुलूस पर फायरिंग के विरोध में भीड़ ने 5 फरवरी 1922 को 22 पुलिस कर्मियों को जान ले ली। मतलब हुआ क्या था, देखो उत्तर प्रदेश में गोरखपुर जिला है, अभी भी है, जानते ही हो। वहाँ पर एक स्थान था चौरी चौरा, स्थान का नाम था। वहाँ पर राजनीतिक जुलूस निकला था, ठीक है, ब्रिटिश पर ही निकला होगा। तो उस पर क्या कहे, पुलिस ने फायरिंग करने लगी बिन मतलब का, ठीक है, फायरिंग करने लगी। तो उसके वजह से जो भीड़ थे वो 22 पुलिसकर्मियों की जान ले ली। कब ली थी जान? 5 फरवरी 1922 को। तो इसी घटना को हम बोलते हैं चौरी चौरा आंदोलन, ठीक है, याद रखना। अब क्या हुआ था, गांधी जी को 1922 में ब्रिटिश सरकार द्वारा छः वर्षों का कारावास दे दिया गया। तो ये कोई पूछेगा कि गांधी जी को कितने वर्षों का कारावास दिया गया, छः वर्षों का 1922 में, ठीक है। अब हम आते हैं सविनय अवज्ञा आंदोलन में, ठीक है। सविनय आंदोलन क्या था, ये सविनय अवज्ञा आंदोलन इसको कहते हैं। 1930 में शुरू हुआ था, किसके द्वारा, गांधी जी के द्वारा शुरू हुआ था, ठीक है। इसके कारण क्या क्या थे ये आंदोलन के, पहला था साइमन कमीशन, दूसरा था नेहरू रिपोर्ट, तीसरा था विश्वव्यापी आर्थिक मंदी का प्रभाव, चौथा समाजवाद का बढ़ता प्रभाव, क्रांतिकारी आंदोलन का उभार, पूर्ण स्वराज की मांग थी, सतमा था गांधी का समझौतावादी रुख, ठीक है। तो ये सात कारण थे, याद रखना। अब एक एक करके सभी कारण का डिस्कस करते हैं कारणों के बारे में और कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स के बारे में बात करेंगे। तो इसको कॉपी करो, आगे बढ़ते हैं। तो चलो फ्रेंड्स अब बात करें साइमन कमीशन के बारे में। साइमन कमीशन असल में था क्या, नवंबर उन्नीस सौ सत्ताईस में ब्रिटिश सरकार ने इंडियन स्टेचुएटरी कमीशन का गठन किया। इंडियन स्टेचुएटरी कमीशन का गठन किया कब, नवंबर उन्नीस सौ सत्ताईस को। इसी कमीशन को हम क्या बोलते हैं, साइमन कमीशन बोलते हैं, जिसे साइमन कमीशन कहा जाता है। प्यार से क्या, किससे क्या कहते हैं इंडियन स्टेचुएटरी कमीशन को, साइमन कमीशन कहते हैं। यह आयोग सात सदस्यीय था। कितना सदस्य का था, सात सदस्य, जिसमें सभी अंग्रेज थे, जिसमें सभी सदस्य अंग्रेज थे। ये इसी कारण मतलब इसका विरोध होने लगा भारतीय की, क्योंकि इसमें एक भी भारतीय को लिया ही नहीं गया, सब अंग्रेज थे, तो इसके लिए भारत में नाखुश थे। तो इस कमीशन का अध्यक्ष सर जॉन का साइमन था, ठीक है। तीन फरवरी उन्नीस सौ अट्ठाईस में बम्बई पहुंचने पर साइमन कमीशन का स्वागत काले झंडे से किया गया, क्योंकि वह नाखुश थे, इसमें एक भी भारतीय थे ही नहीं। इसमें प्रदर्शनकारी साइमन वापस जाओ के नारे लगाए। क्या लगाए, साइमन वापस जाओ, मतलब इसको इंग्लिश में बोलते हैं साइमन गो बैक।
साइमन गो बैक। मैं इसलिए इंग्लिश बता दे रहा हूँ कुछ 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 चीज़ का, क्योंकि वो ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन में इंग्लिश भी आ जाता है कि साइमन गो बैक के नारे किसने लगाए, तो आप क्या बोलोगे, आपको तो पता ही नहीं, आप तो जानते हैं साइमन वापस जाओ के। अगर आप इंग्लिश जानते हो तो आप अच्छा है, अगर नहीं जानते हो तो आप रटना पड़ेगा भैया, क्योंकि बहुत सारे हिंदी मीडियम स्टूडेंट्स को इंग्लिश आती नहीं है। ओके, यही दिक्कत है, ठीक है। तो उसके बाद क्या है, नेहरू रिपोर्ट में मोतीलाल नेहरू अध्यक्ष थे। नेहरू रिपोर्ट में कौन अध्यक्ष थे? मोतीलाल नेहरू, ठीक है। अब बात करें सूर्य सेन क्या थे, उसको मास्टर दा की उपाधि मिली थी, ये भी याद रखना, ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आ सकता है। सूर्य सेन मास्टर दा की उपाधि मिली थी। गांधी जी ने इरविन के साथ क्या किया था, ग्यारह सदस्य सूत्रीय मांग रखी थी, ठीक है, ये भी याद रखना, ग्यारह सूत्रीय। उन्नीस सौ उनतीस में रावी नदी के तट पर नेहरू ने तिरंगा झंडा फहराया और स्वतंत्रता की घोषणा कर दी। तो स्वतंत्रता का प्रस्ताव रखा था। कब? ये घोषणा की नहीं थी, प्रस्ताव रखा था। कब की थी? रावी नदी के तट पर, ठीक है। उन्नीस सौ उनतीस में रावी नदी के तट पर नेहरू ने तिरंगा का झंडा फहराया और स्वतंत्रता की प्रस्ताव रखी। इसीलिए 26 जनवरी 1930 को पूर्ण स्वतंत्रता दिवस मनाया जाता है, ठीक है। 26 जनवरी 1930 को पूर्ण स्वतंत्रता दिवस उसने घोषित कर दिया कि 26 जनवरी 1930 को पूर्ण स्वतंत्रता दिवस मनाया जाएगा। बात समझ में आ रही है? तो आज के लिए यहाँ तक रहने दीजिए, अगले लेक्चर में बात करेंगे दांडी मार्च से, ठीक है, दांडी यात्रा से अगले लेक्चर में बात करेंगे, ओके। उसका इस चैप्टर में आगे बढ़ेंगे। ये चैप्टर एक दो लेक्चर में खत्म हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं आने वाली है। बात समझ में आ रही है? तो आज के लिए इतना ही। हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, शेयर कर दीजिए, ठीक है, और लाइक कर दीजिए। तो आज के लिए इतना ही। पढ़ाई करते रहिए, ऑल द वेरी बेस्ट.